दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत है आपका हमारे इस चैनल के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, हमें से कई लोग जानते हैं कि brain हमारे शरीर का अहम हिस्सा है। इसमें अगर ज़रा सा भी प्रॉब्लम हो जाए तो इसका असर पूरे बॉडी पर पड़ सकता है। ऐसे में brain को प्रोटेक्ट रखना बहुत ही जरूरी है। brain में कई तरह की प्रॉब्लम्स होती है और इन्हीं प्रॉब्लम्स में ब्रेन हेमरेज भी शामिल है। हेमरेज को mental स्ट्रोक भी कहते हैं। यह प्रॉब्लम brain को ब्लड पहुंचाने वाली आर्टरी के फटने की वजह से होती है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ब्रेन हेमरेज के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो चलिए जानते हैं कि ब्रेन हेमरेज क्या होता है। ब्रेन हेमरेज जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यह एक तरह का mental स्ट्रोक है। ब्रेन हेमरेज एक ऐसी condition है जो आर्टरी के फटने की वजह से होती है। इस condition में आसपास के टिश्यूज में ब्लीडिंग होने लगती है। इस condition में होने वाले ब्लीडिंग की वजह से brain की सेल्स नष्ट हो जाती है। साथ ही यह दिमाग के कई हिस्सों को नुकसान पहुंचाने लगती है। साधारण शब्दों में brain में नस फटना ही ब्रेन हेमरेज कहलाता है। वहीं नस फटने के बाद खून बहने की स्थिति ही हेमरेज स्ट्रोक कहलाती है। ये brain में आर्टरी के फटने के कारण होता है, जिससे आसपास के टिश्यूज में ब्लीडिंग होती है। यह brain में चोट की गंभीर और जानलेवा प्रॉब्लम्स में से एक मानी जाती है। यह प्रॉब्लम कई कारणों से brain में होने वाले ब्लीडिंग को इंडिकेट करती है। ब्रेन हेमरेज को हेल्थ एक्सपर्ट्स मेडिकल इमरजेंसी के रूप में क्लासीफाई करते हैं, जिसमें पेशेंट को तुरंत ट्रीटमेंट की आवश्यकता होती है। दोस्तों, हमारा brain चारों तरफ से स्कल से घिरा हुआ होता है। किसी भी कारण से होने वाले ब्लीडिंग की condition में brain के टिश्यूज में संकुचन या क्षति हो सकती है। यह condition बेहद डेंजरस है, जिसमें लोगों की जान भी जा सकती है। किसी भी चोट के कारण जब brain में होने वाला ब्लीडिंग brain के टिश्यू की डैमेज का कारण बनने लगता है तो इस condition को सेरेब्रल एडिमा के रूप में जाना जाता है। कई बार ब्लड क्लॉट बनने लगते हैं, जिसे हेमेटोमा कहा जाता है। ये सभी condition टिश्यूज पर प्रेशर बढ़ाती है, जिससे brain को होने वाला ब्लड फ्लो कम हो जाता है और brain सेल्स डैमेज होने लगती है। चोट के अलावा कई अन्य फिजिकल condition के कारण भी ब्रेन हेमरेज की समस्या हो सकती है। यह प्रॉब्लम अधिकतर मामलों में हाई ब्लड प्रेशर से ग्रसित व्यक्ति, ट्रॉमा से पीड़ित व्यक्ति, दवाइयों का अधिक सेवन करने वाले और कमजोर नस वाले व्यक्तियों को होने की आशंका अधिक होती है। brain टिश्यू के भीतर दो तरह की brain ब्लीडिंग हो सकती है। पहला इंट्रासेरेब्रल हेमरेज, जिसे हेमोरेजिक स्ट्रोक भी कहा जाता है, और दूसरा intraventricular haemorrhage. Intracerebral haemorrhage में ब्लीडिंग brain टिश्यूज के भीतर कहीं भी हो सकती है, including brain stem, lobes, pons और सेरेबेलम कहीं भी। वहीं इंट्रावेंट्रिकुलर हेमरेज में यह ब्लीडिंग brain वेंट्रिकल्स में होती है, जो कि brain के स्पेसिफिक एरियाज होते हैं जहां सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड यानी कि सीएसएफ प्रोड्यूस होता है। चूंकि हमारा brain ऑक्सीजन स्टोर नहीं कर सकता है, इसलिए यह ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स के सप्लाई के लिए ब्लड वेसल्स पर निर्भर होता है। जब ब्रेन हेमरेज होता है तब फटी हुई और कमजोर वेसल्स के द्वारा सप्लाई की जा रही ऑक्सीजन brain टिश्यू तक नहीं पहुंच पाती। इंट्राक्रेनियल हेमरेज या सेरेब्रल हेमरेज के कारण होने वाले ब्लड की पुलिंग भी brain पर प्रेशर डालती है, जिससे ऑक्सीजन की कमी होती है। जब हेमरेज brain के आसपास या भीतर ब्लड के फ्लो को ब्लॉक करता है तो brain को तीन या चार मिनट से ज्यादा समय तक ऑक्सीजन नहीं मिल पाती और brain सेल्स मर जाती है। इस वजह से न केवल नर्व सेल्स प्रभावित होती है, बल्कि वे फंक्शन भी अफेक्टेड होते हैं जो उनके कंट्रोल में होते हैं।
बॉडी में ब्रेन हेमरेज की कई तरह के लक्षण नजर आ सकते हैं। हालांकि इसके लक्षण इस बात पर निर्भर करते हैं कि नसें कहाँ फटी है या फिर ब्लीडिंग brain के किस हिस्से में हो रही है। ब्रेन हेमरेज एक जानलेवा स्थिति होती है। ऐसे में इसके सिम्टम्स दिखने पर तुरंत पेशेंट को डॉक्टर के पास ले जाने की आवश्यकता होती है। दोस्तों, आइए जानते हैं इसके कुछ लक्षणों के बारे में। सामान्य तौर पर लोगों को अचानक झुनझुनी, सुस्ती जैसा महसूस होना, अचानक से सिर दर्द होना, दौरे पड़ना, उल्टी जैसा अनुभव होना, देखने में काफी ज्यादा परेशानी होना, वीकनेस, बेहोशी जैसा अनुभव होना, शरीर का बैलेंस या कोऑर्डिनेशन का ना बन पाना, बात करने में दिक्कत या ठीक से बोल ना पाने की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा चेहरे, हाथ या पैर में पैरालिसिस की भी प्रॉब्लम्स को हल्के में नहीं लेनी चाहिए। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कि ब्रेन हेमरेज की जांच और इलाज कैसे की जाती है। एमआरआई या सीटी स्कैन के आधार पर ब्रेन हेमरेज का डायग्नोसिस होता है। कुछ केसेस में स्पाइनल टैप का भी इस्तेमाल किया जाता है। इस टेस्ट में स्पाइनल कॉर्ड में एक निडल डालकर एक लिक्विड को निकाला जाता है, जिसे टेस्ट कर यह पता लगाया जाता है कि ब्लीडिंग हो रही है या नहीं। यदि कंडीशन सीरियस है तो ब्रेन हेमरेज के इलाज के लिए सर्जरी की आवश्यकता हो सकती है। brain पर बन रहे प्रेशर को दूर करने के लिए ऑपरेशन किया जा सकता है। कई कंडीशन में स्कल्स के हिस्से को हटाया भी जा सकता है। हालांकि यदि कंडीशन सीरियस नहीं है तो डॉक्टर कुछ स्पेसिफिक टाइप्स की मेडिसिन दे सकते हैं। पेशेंट को फिजिकल थेरेपी, स्पीच थेरेपी या आवश्यकता अनुसार ऑक्यूपेशनल थेरेपी भी दी जा सकती है। दोस्तों, American association of neurological surgeon के अनुसार सभी लोगों को ब्रेन हेमरेज से बचाव के उपाय करते रहने चाहिए। सिर को किसी भी तरह के चोट से बचा कर रखें। बाइक चलाते समय हेलमेट जरूर पहने। जिन लोगों को पहले ब्रेन हेमरेज या स्ट्रोक हो चुका है, उन्हें फ्यूचर में दूसरी बार भी इसका खतरा 25% तक हो सकता है। लाइफस्टाइल में चेंजिंग करना और खान पान बेहतर रखना बहुत आवश्यक है। वहीं जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, उन्हें ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए आवश्यक उपाय करते रहना चाहिए। दोस्तों, ब्रेन हेमरेज एक जानलेवा स्थिति है, इसलिए इस परेशानी में दिखने वाले लक्षणों को इग्नोर ना करें। वहीं अपने लाइफस्टाइल को हेल्दी बनाए रखें ताकि किसी भी तरह के फिजिकल और मेंटल परेशानियों का सामना ना करना पड़े। वहीं इस बात का ध्यान रखें कि शरीर में होने वाले किसी भी स्थिति में खुद का इलाज ना करें, डॉक्टर से एडवाइस लेने के बाद ही अपना इलाज कराएं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई नॉलेज आपको अच्छी लगी होगी और ये नॉलेज आपको समझ में भी आ गई होगी। दोस्तों, ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।